देश के सबसे बड़े दिग्गज कारोबारी मुकेश अंबानी और सरकार के बीच एक बार फिर टकराव देखने को मिला है। मामला रिलायंस इंडस्ट्रीज और उसके सहयोगी bp plc की natural gas की बिक्री की नीलामी से जुड़ा है। क्या है ये पूरा मामला, बताएँगे सब कुछ आपको इस रिपोर्ट में। हेलो एंड वेलकम, मैं हूँ श्रेया ठाकुर और आप देख रहे हैं biztak. मुकेश अंबानी की कंपनी रिलायंस इंडस्ट्रीज और उसकी पार्टनर bp plc ने natural gas की बिक्री के लिए प्रस्तावित नीलामी को अचानक रोक दिया है। इस मामले में 18 जनवरी को बिक्री के लिए ई बोली लगने वाली थी, जिससे रोजाना करीब 60 लाख घन मीटर गैस की सप्लाई होनी थी, लेकिन अब वो नहीं हो पाएगी। इस नीलामी को दोनों कंपनियों ने मिलकर कैंसिल करने का फैसला लिया है। दोनों कंपनियों ने इसे अचानक कैंसिल करने की कोई वजह नहीं बताई है, लेकिन कहा जा रहा है कि रिलायंस और बीपी ने यह फैसला सरकार द्वारा नए नियम लाए जाने के बाद उठाया है। दरअसल सरकार द्वारा बनाए गए नियम natural gas की बिक्री पर मार्जिन को सीमित करते हैं, जिससे इन कंपनियों के मार्जिन पर खासा असर होगा। सूत्रों के मुताबिक सरकार के इसी नियंत्रण के विरोध में इन कंपनियों ने यह फैसला लिया है। सरकार और रिलायंस इंडस्ट्रीज के बीच विवाद का ये कोई पहला मामला नहीं है। इससे पहले KG-D6 को गैस एक्सप्लोरेशन को लेकर भी मामला इंटरनेशनल ट्रिब्यूनल कोर्ट तक जा चुका है। दरअसल ब्रिटेन की बीपी एक्सप्लोरेशन और कनाडा की निको रिसोर्सेज गैस उत्पादन में रिलायंस की साझेदारी कंपनियाँ हैं। अब सरकार की तरफ से जो बयान आया है उसके मुताबिक इन कंपनियों ने केजी बेसिन से लक्ष्य से कम गैस का उत्पादन किया है। इस वजह से सरकार ने उन्हें एक्सप्लोरेशन कॉस्ट देने से इनकार कर दिया था। रिलायंस ने इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन शुरू किया था। सरकार ने इसे रोकने के लिए सुप्रीम कोर्ट में अपील की थी, लेकिन कोर्ट ने हाल में इसे खारिज कर दिया। Reliance KG-D6 block की परिचालक है। इस ब्लॉक में उसकी हिस्सेदारी छियासठ दशमलव छह सात फीसदी है, जबकि बाकी तैंतीस दशमलव तीन तीन फीसदी हिस्सेदारी बीपी के पास है। केसी बेसिन का विवाद पहली बार खुलकर साल 2011 में सामने आया था, जब केजी बेसिन में रिलायंस इंडस्ट्रीज की परियोजना से गैस उत्पादन में गिरावट आई और सरकार ने रिलायंस को गैर प्राथमिक क्षेत्रों को गैस की आपूर्ति बंद करने का आदेश दिया। आपको हमारी जानकारी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएँ। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही जो हमारे नए व्यूअर्स हैं वो भी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।